हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों? आप सभी आशा करता हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगा ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। तो आज की वीडियो हमारी बहुत ही खास, बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही स्पेशल होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में ही हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर दोस्तों आपके मन की मनोकामना आखिर गणेश जी पूरी करेंगे या नहीं। तो चलिए, वीडियो बहुत ही खास है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्लीज आप वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। हर हर महादेव का नाम लेकर कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखना बिल्कुल भी ना भूले। तो देखिए, शुरुआत करते हैं। तो आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वह बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। जी हां दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं आपके मन में जो मनोकामना है वह गणेश जी पूरी करेंगे या नहीं। आखिर क्या कह रहे हैं टैरो कार्ड्स आपसे और क्या कुछ लिखा है आपके जीवन में। तो सबसे पहले स्क्रीन पर आपको दो गणेश जी की मूर्ति दिखाई देगी, फर्स्ट लाल और दूसरी हरी कलर की धोती में। इन दोनों में से कोई भी एक मूर्ति जो आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करें, आप उसे चूज कर लें। फिर हम देखेंगे कि आखिर Tarot card आपके लिए क्या कह रहे हैं। कर ले चलिए। तो फर्स्ट मूर्ति जिन्होंने भी चूज करी है, सबसे पहले उनके लिए बात कर लेते हैं। जिन्होंने भी फर्स्ट नंबर चूज करा है, बहुत जल्दी आपके जीवन में बदलाव आने वाला है, बहुत ज्यादा चेंजेस आने वाले हैं। लाइफ आपकी पहले से काफी अट्रैक्टिव होने वाली है और आने वाले समय की पांचवीं तारीख को आपका पूरा काम हो जाएगा। इसलिए बिल्कुल लॉर्ड ना ले कि बहुत जल्दी आपकी जिंदगी में खुशियां आने वाली है। बहुत जल्दी आप लाइफ में तरक्की करने वाले हैं, बहुत जल्दी आप भाग्यशाली होने वाले हैं। आपको लगेगा कि आपके आपने जीवन में वो हासिल कर जिसके लिए आपको ख्वाहिश थी, जिसके लिए आपको तमन्ना थी। कहीं ना कहीं कुछ एक्स्ट्रा आपको हासिल होने वाला है। कुछ अच्छी प्लानिंग आप अपनी लाइफ में कर रहे हैं। बहुत जल्दी आप जीवन में आगे भी बढ़ने वाले हैं और बहुत जल्दी आप लाइफ में बहुत सारी ऐसी चीजें सोच रहे हैं, बहुत सारी ऐसी बातें सोच रहे हैं जो आपके लिए सही है। ठीक है, तो ईश्वर की यह प्रेयर आपको करनी है ताकि बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। जो भी मन में इच्छा है वो आपके जरूर पूरे होने वाली है। अगले तीन महीनों से पहले आपकी वह इच्छा पूरी होगी। ईश्वर का पूरा सपोर्ट रहेगा, बिल्कुल लोड नहीं लेना, क्योंकि आपने जो इच्छा मांगी है वह इच्छा सभी के हित में है। तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
सिर्फ आपको अपनी इच्छा पर कंसंट्रेशन बनाए रखना है, हमेशा जीवन में आगे बढ़ना है, लाइफ में हमेशा प्रोग्रेस करनी है और रिलैक्स रह करके जीवन में हमेशा इन चीजों का ध्यान रखना है। बहुत जल्दी आपकी जिंदगी में प्रोग्रेस होने वाली है, जो इच्छा आपकी बहुत जल्द पूरी हो होने वाली। बस आप कोशिश करते रहे, लगातार प्रयास करते रहे, जो भी मन की इच्छा है जरूर पूरी होगी। इस बीच एक चीज और दिखाई दे रही है दोस्तों Tarot card के माध्यम से कि कोई आपके हर काम में अड़चन उत्पन्न करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो कौन है इसके लिए आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा, थोड़ा सा प्रयास करना होगा, थोड़ी सी कोशिशें बढ़ानी होगी कि आखिर ये कौन व्यक्ति है जो आपके हर काम में अड़चन उत्पन्न करने की कोश-, कोशिश कर रहा है, हर काम में कंसंट्रेशन भंग करने की कोशिश कर रहा और कहीं ना कहीं इस व्यक्ति की वजह से आपकी जिंदगी में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम डिफिकल्ट हो रही है। तो इस इंसान को थोड़ा सा समझिए, जानिए, उसके बाद में इससे जितना हो सके इग्नोर करने की कोशिश करिए, अवॉइड करने की कोशिश करिए। बाकी समय बहुत कीमती है, बहुत अच्छा है, तो आपको ज्यादा लोड लेने की जरूरत नहीं है, सब कुछ ठीक होगा। रिलैक्स रहिए, हमेशा ईश्वर का आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहेगा। सदैव गजानन गणपति महाराज की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी और बहुत जल्दी आप जीवन में उस मुकाम पर पहुंचने वाले जिस मुकाम के लिए आपने मेहनत करी थी, आपकी मेहनत बहुत जल्दी सफल होने वाली है। बहुत जल्दी आप जीवन में आगे बढ़ने वाले हो और कुछ चीजें ऐसी भी आपके साथ होने वाली है जिनका शायद आपने पहले कभी अंदाजा भी नहीं लगाया था, पहले शायद कभी आपने सोचा भी नहीं था, वो चीजें आपके साथ होने वाली हैं। समय पूरी तरह से आपके पक्ष में दिखाई दे रहा है, सभी का साथ मिल रहा है, सितारों का साथ मिल रहा है, परिवार का साथ मिल रहा। Tarot कार्ड्स भी आपके पक्ष में ओपन हो रहे हैं। या कुल मिलाकर अब आप भाग्य को बल देने वाले भाग्य का साथ आपको मिलने वाला है और पूरी तरह से जीवन में आनंद ही आनंद अब आपके होने वाला है। तो इस आनंद के लिए आपको कोशिशें बढ़ानी होगी, है ना। आपको कहीं ना कहीं पॉजिटिव रहना होगा। पॉजिटिविटी के लिए आपको जीवन में हमेशा आगे बढ़ना होगा, लाइफ में प्रोग्रेस करनी होगी और प्रोग्रेस के लिए आपको थोड़ा सा अपनी कंडीशंस को बढ़ाना होगा। थोड़ा सा लाइफ में अच्छी मोमेंट्स लाने के लिए पॉजिटिविटी को आपको ध्यान देना होगा। जब तक आप पॉजिटिविटी को ध्यान नहीं दोगे तब तक आप जीवन में आगे नहीं बढ़ पाओगे ना। और इन लोगों को अवॉइड करें, इन लोगों को इग्नोर करें जो बहुत ज्यादा आपके करीब होने का दिखावा कर रहे हैं, जो बहुत ज्यादा आपके पास होने का दिखावा कर रहे। कहीं ना कहीं इन लोगों की वजह से आपके जीवन में बहुत ज्यादा परेशानी आने लग गई है, बहुत ज्यादा टेंशन आने लग गए, बहुत ज्यादा कंडीशंस में कहीं ना कहीं ऐसी आ रही है जो कि बहुत गलत है। तो सबसे पहले आपको उन लोगों को अवॉइड करना है और जीवन में जो अपनी इच्छा उस पर कंसंट्रेशन बनाए रखें, बहुत जल्द आपकी इच्छा पूरी होगी। और रिलैक्स रहे, थोड़ा खुश रहने की कोशिश।
जरूर फर्स्ट कार्ड जो ओपन हुआ है वह क्या कहने वाला है दोस्तों। अगले कुछ घंटों में आपकी कोई बहुत इंपॉर्टेंट चिंता है जो दूर होने वाली है, कम होने वाली है, कोई खास उपलब्धि आपको मिलने वाली है, साथ ही आपको अपनी काबिलियत प्रदर्शित करने के काफी मौके मिलने वाले हैं। किसी भी कार्य को अगर आप प्लानिंग से करेंगे तो कहीं ना कहीं आप उसमें सक्षम होने वाले हैं और बहुत जल्दी आप जीवन में आगे बढ़ने वाले हैं। देखिए, एक चीज और है कि किसी परिजन से किसी बात को लेकर के अनबन होती हुई भी दिखाई दे रही है, तो गुस्से पर थोड़ा सा कंट्रोल करना और सहज तरीके से हो सके तो समस्याओं को सुलझाने की कोशिश करनी है। कुछ समय आत्ममनन और अपने व्यक्तित्व के निखार लाने में भी आपको लगाना है। देखिए, किसी नेगेटिव गतिविधि का पता चलने से मन को चिंतित रहेगा। मार्गदर्शन करें, समस्याओं को सुलझाने में आपका योगदान रहेगा। कारोबार में अपना वर्चस्व बनाए रखने के लिए बहुत ज्यादा परिश्रम करना होगा। टेक्निकल क्षेत्र से जुड़े कार्यों में अप्रत्याशित लाभ भी मिलेगा। कर्मचारियों का उचित सहयोग रहेगा, परंतु आर्थिक मामलों में काफी सोच समझकर निर्णय ले। किसी को भी पैसा या माल उधार नहीं देना। सेकंड नंबर की बात करें, सेकंड नंबर जिन्होंने भी चूज करा है, बहुत जल्द उनके मन की इच्छा पूरी होने वाली है, मन की कामना पूरी होने वाली है। और अगर तारीख की हम बात करें तो पंद्रह तारीख जो भी आने वाले समय की पंद्रह तारीख है, उसके बाद आपका बहुत अच्छा समय शुरू होगा और जीवन में काफी अच्छा अनुभव आपको फील होगा। अमावस और पूनम पर अपने घर के चारों कोनों में अगर संभव हो सके तो गुरुवार के दिन ही पीली सरसों अपने घर के चारों कोनों में डाल दे। इससे भी आपके मन की जो कामना है वह बहुत जल्द पूरी होगी। कि बात कहना चाहूंगी कि जो भी आपकी जिंदगी में आने वाला है, चाहे वह कोई पर्सन हो, चाहे कोई वह इंसान हो, एक्स व जेड जो भी हो, बहुत जल्दी आप जीवन में उन्नति हासिल करेंगे। बहुत जल्दी लाइफ में कुछ बढ़ा करने की कोशिश आप करेंगे। बस इतना ध्यान रखिए कि जब तक आपका कंसंट्रेशन बना रहेगा तब तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन जैसे ही आपका कंसंट्रेशन भंग होता है, जिसे आप जीवन में कुछ नया करने की कोशिश करते हैं या कुछ ऐसा करने की कोशिश कर रहे हैं जो आपके लिए डिफिकल्ट है, तो वो कहीं ना कहीं उसमें आप सक्सेस होने वाले, तो लाइफ आपकी पूरी तरह से कंप्लीट होने वाली है। बिल्कुल डर ना ले, बिल्कुल टेंशन ना ना ले, रिलैक्स रहे, जीवन में आगे बढ़े, हमेशा कंसंट्रेशन बनाए रखें। कंसंट्रेशन बहुत जरूरी है, टेंशन फ्री रहे। और ये बात ध्यान रखें कि हमेशा ईश्वर की असीम कृपा आपके ऊपर रहेगी। ईश्वर हमेशा आपके साथ है। बस आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना, आपको थोड़ा सा अपना कंसंट्रेशन बढ़ाए रखना है, थोड़ा सा आपको रिलैक्स रहने की कोशिश करनी है। जीवन में हमेशा आप सब जगह जो होता है उन चीजों के लिए सोचे जो ईश्वर ने आपको दिया है, उन चीजों के बारे में सोचे जो नहीं दिया। उसके बारे में शोक मनाने से कोई मतलब नहीं है।
फिलहाल जो चीजें हैं अपने पास में, उसके लिए आप उनको ज्यादा अच्छे से रखें, उनके बारे में ज्यादा अच्छे से सोचें, जो नहीं है उसके बारे में ज्यादा ना सोचें। बाकी जो भी आपके मन की इच्छा है, लगभग डेढ़ महीना और लगेगा, लेकिन वह इच्छा जरूर पूरी होगी, है ना? और जो भी इच्छा या बदलाव की योजना बन रही है तो आज उसको कार्य रूप देने के लिए विचार विमर्श करना होगा। कोई भी नतीजा इसका निकल सकता है। आपसी संबंधों में टकराव आने से किसी मित्र पर शक भी हो सकता, लेकिन यह सिर्फ आपका वहम ही होगा। अपरिचित लोगों के साथ ज्यादा संपर्क ना बढ़ाए, ठीक है। किसी से कोई प्रॉमिस करते समय अपनी क्षमता का भी ध्यान रखें, वरना आपकी जगह हंसाई भी हो सकती है। बिजनेस में खुद को साबित करने के लिए और अधिक संघर्ष करने की जरूरत है। हालांकि आप भी गंभीरता से जिंदगी से परेशानियों का हल निकालेंगे। कामकाजी महिलाओं को परिवार और कारोबार के बीच तालमेल बनाए रखने में दिक्कत होगी। वरिष्ठ लोगों की राय और मार्गदर्शन सर्वोपरि रखें। अगर कोई पूछते नहीं, जमीन ज्यादा संबंधी काम रुका हुआ है तो उसका कोई हल भी निकलेगा। घर के किसी सदस्य के व्यवहार की वजह से कुछ तनाव जैसी स्थिति महसूस होगी। खर्च करते समय बजट का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। किसी भी नकारात्मक स्थिति को शांतिपूर्ण तरीके से सुलझा ले।